जय हिंद दोस्तों, मैं रजत शुक्ला एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं udhampur srinagar Baramulla rail link परियोजना के बारे में, जिसे हम USBRL rail project भी कहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे reaisi railway station की, कि reaisi railway station में ट्रेनें आने के लिए अब पूरी तरीके से तैयार हैं, तो वहाँ की जो बेसिक नीड ज़रूरी हैं वो पूरी तरीके से तैयार हो चुकी हैं या नहीं। इसके बाद बात करेंगे दोस्तों ब्रिज नंबर 60 swalkot railway station की, कि swalkot railway station पर कितना काम अब बचा हुआ है। दोस्तों, वीडियो होने वाली है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, अब जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक छोटी समरी में मैं आपको USBRL rail project समझा दूं कि USBRL rail project के तहत जम्मू को श्रीनगर से जोड़ा जा रहा है। इसमें एक सेक्शन पड़ता है बनिहाल से लेकर कटरा तक का, जो कि इस समय उस पर सेक्शन पर काम चल रहा है, जिसमें बनिहाल से लेकर संगलदान तक का 44 से 45 किलोमीटर का सेक्शन आम जनता के लिए खोला जा चुका है। चलिए दोस्तों, अब आते हैं वीडियो पर। reaisi railway station पर दोस्तों, reaisi railway station पूरी तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। लगभग लगभग 98 से 99% काम पूरा हो चुका है। दोनों ही प्लेटफॉर्म्स बनके तैयार हैं, शेड लगा दी जा चुकी है। दोस्तों, प्लेटफॉर्म्स पर टिकट काउंटर, रेलवे स्टाफ के कैबिन, फुट ओवर ब्रिज सब ही बनकर तैयार हो चुका है। रेलवे स्टेशन की मेन बिल्डिंग भी बनकर तैयार है। रेलवे स्टेशन पूरी तरीके से ऑपरेशनल किए जाने के लिए अब बिल्कुल तैयार हो चुका है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि सीआरएस निरीक्षण होने को है संगलदान से लेकर reaisi railway station तक। अब reaisi railway station जो कि बनके लगभग लगभग बनके तैयार हो चुका है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है सीआरएस निरीक्षण से पहले। दोस्तों, यहाँ मैं आपको बता दूं कि reaisi railway station एक बहुत ही अहम मेन रेलवे स्टेशन है इस पूरी USBRL परियोजना के अंदर। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं भारतीय रेलवे के 100 दिन के मेगा मास्टर प्लान के बारे में, जो कि था जम्मू को श्रीनगर से जोड़ना, वो भी नई सरकार के बनने के बाद 100 दिनों के अंदर। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही होंगे कि 4 जून को इलेक्शंस के रिजल्ट आ चुके हैं। पिछली सरकार ने ही फिर से इस इलेक्शन को जीतकर वापसी की है, तो यानी कि भारतीय रेलवे के प्लान में कोई चेंज होने वाले नहीं है। लेकिन क्या 100 दिनों के अंदर जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने की वाली ये USBRL परियोजना पूरी खोल दी जाएगी? इस पर आइए बात करते हैं। दोस्तों, पूरी USBRL परियोजना इन 100 दिनों के अंदर खोलना तो काफ़ी मुश्किल टास्क है, क्योंकि संगलदान से लेके कटरा तक का जो सेक्शन है, इसमें रियासी से लेके कटरा तक का काम अभी काफ़ी ज़्यादा डिले होने वाला है। लेकिन संगलदान से लेके रियासी तक का सेक्शन इन 100 दिनों के अंदर लगभग लगभग खुल जाएगा। दोस्तों, रियासी से लेके कटरा तक के सेक्शन में अभी डिले होना है, क्योंकि TunnelT1 अभी तक पूरी तरीके से बनकर तैयार नहीं हुई है।
Tunnelt1 के अंदर काफ़ी हद तक अभी काम बचा हुआ है, जिसमें मैंने अपने को पिछले कुछ वीडियो में बताया था कि पाँच से छः महीने का वक्त अभी और लग सकता है Tunnelt1 के पूरा होने में। इसी वजह से दोस्तों यह पूरा सेक्शन तो अभी नहीं खुल पाएगा सौ दिनों के अंदर, लेकिन संगलदान से लेके रियासी तक का सेक्शन जो कि अब कंप्लीट होने के मुहाने पर खड़ा है, वो इन सौ दिनों के भीतर खोला जा सकता है। दोस्तों Tunnelt1 Katra साइड से पड़ने वाली पहली टनल है। Tunnelt1 Trikuta पर्वत के नीचे से होकर गुजर रही है, जहां पर वैष्णो देवी माता का मंदिर भी है। दोस्तों क्योंकि यह टनल यंग हिमालय से होकर गुजर रही है तो यहाँ पानी का रिसाव काफ़ी ज़्यादा था, जिसकी वजह से इस टनल को बनाने में इंजीनियर्स, टेक्नीशियन और लेबर्स को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत सामना करना पड़ा था। लेकिन अब यह टनल पूरी तरीके से अपनी कंप्लीशन की तरफ बढ़ रही है और जल्द ही कुछ महीनों में इस टनल को पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया जाएगा। दोस्तों इस USBRL परियोजना के दो सबसे मुख्य हाईलाइटेड पॉइंट्स anjikhad bridge और Chenab Bridge. anjikhad bridge जो इंडिया का पहला केबल स्टेड रेलवे ब्रिज है और Chenab Bridge जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्क ब्रिज है, यह दोनों ही बनकर पूरी तरीके से अब तैयार है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी एक नई वीडियो में।